सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आप सबका मेरी हिंदी की कक्षा में स्वागत है। अभी तक हमने चार अक्षर वाले शब्दों को पढ़ना व लिखना सीखा था। आज हम चार अक्षर वाले कुछ और शब्दों को पढ़ेंगे और लिखेंगे। तो बच्चों, आप सभी अपनी बाल माधुरी पुस्तक का पेज नंबर 51 निकालें। तो बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। पतझड़ पतझड़। पतझड़ में पेड़ों से पत्ते गिर जाते हैं। अदरक अदरक। आप देखते हैं मम्मा चाय में अदरक डालती है। जगमग जगमग। दिवाली में दियों की रोशनी से सब जगह जगमग जगमग हो जाता है। गद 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 गदगद। गदगद का मतलब होता है खुश होना। जैसे अपने खोए हुए कुत्ते को देखकर रवि गदगद हो गया। तरकश तरकश तरकश। राम जी के तरकश में बहुत सारे तीर थे। डगमग डगमग। देखो बच्चों, ये छोटा सा बच्चा कैसे डगमग डगमग करके चल रहा है। गड़बड़ गड़बड़। ओ, ये देखो, ये बच्चे ने जल्दी जल्दी खाना खा के सब गड़बड़ कर दिया, सब जगह खाना गिरा दिया और गड़बड़ कर दी। सड़सठ सड़सठ। दादाजी अपना सड़सठ का जन्मदिन मना रहे हैं। भगदड़ भगदड़। ओ, ये देखो, सांप को देखकर सब बच्चे डर कर भागने लगे और भगदड़ मच गई। तो बच्चों, अभी हमने जिन शब्दों को पढ़ा है, आइए अब हम उसका अभ्यास करते हैं। तो सबसे पहले क्या है? पतझड़ पतझड़। जगमग जगमग। अदरक अदरक। गद गद गदगद। तरकश तरकश। डगमग डगमग। गड़बड़ गड़बड़।
सड़ सठ सड़सठ, भग दड़ भगदड़। तो बच्चों, अभी हमने इन सारे शब्दों को पढ़ने का अभ्यास किया। अब हम इसे लिखेंगे। तो बच्चों, आप सभी अपनी कॉपी को लेकर आइए।